Hello student, myself Shailesh Kumar Maurya और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे JEE main 2019 से जितने भी क्वेश्चन आपके hydrocarbon चैप्टर्स आए हैं उसको यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। अपने लास्ट वीडियो में हमने JEE main 2020 जो भी जनवरी में हुआ था उसके सभी क्वेश्चंस को क्या किया था, डिस्कस किया था। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को आप देख लीजिए, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा आपके एग्जामिनेशन पर्पज़ के लिए। तो आइए बिना किसी टाइम को वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछ रखा है, यहाँ पे इस तरह का एक कंपाउंड दे दिया है, पहले हेलोजिनेशन करवाना है फिर एल्कोहल के साथ में रिएक्शन करवाना है, बताना है प्रोडक्ट क्या होगा। पहले हेलोजिनेशन करवाना है आपको, तो चलिए हेलोजिनेशन कहाँ पे होगा भाई, आप सभी को पता है डबल बॉन्ड पे होगा हेलोजिनेशन, ठीक है, डबल या ट्रिपल पे होता है, यहाँ डबल दिया हुआ है तो डबल बॉन्ड कहाँ बना हुआ है, यहाँ पे डबल बॉन्ड बना हुआ है। चलिए इस पे हेलोजिनेशन करवा दें तो जितने पार्ट की ज़रूरत है उतना पार्ट ही यहाँ पे हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये डबल बॉन्ड था, यहाँ पे हेलोजिनेशन करवा दिया, ठीक है, तो एक बी आर ऐसे लगा दिया, तो इसके मान लो इसको अगर हमने वेज पोजीशन पर लगा दिया तो अगले बी आर को किस पे लगाना होगा, इस तरह से डैश पोजीशन पे लगा दिया। चलो ये तो हमारा बन गया। अब नेक्स्ट किसके साथ में करना है, ई टी ओ एच के साथ में रिएक्शन करवाना है। अच्छा यहाँ पे साथ ही साथ क्या है, इस तरह से एक बेंजीन रिंग भी हमारी जुड़ी हुई है और हमें किसके साथ में रिएक्शन करानी है, ई टी ओ एच के साथ में करवानी है। यहाँ पे होगा क्या, एक तरह का सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा। आपको पता होगा कि जैसे अगर P H C H two X है तो ये कंपाउंड क्या करता है, काफ़ी अच्छा एस एन टू रिएक्शन में बहुत इसका हाई रेट होता है। P H C H two X अगर कोई कंपाउंड है, अगर वहाँ पे कोई स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है तो इसका क्या होता है, एस एन टू में रेट काफ़ी ज़्यादा होता है। तो कुछ उसी तरह का तो है, देखो ये तो बेंजीन रिंग हो गया, ये सी एच टू हो गया, उसके बगल में क्या लगा, हेलो, हेलोजन लगा, तो इसी से रिसेंबल कर रहा है, तो यानी इस पर एस एन टू रिएक्शन बड़ा तेज़ी से होगा। ये जो न्यूक्लियोफाइल है ये यहाँ पे अटैक करेगा और ये चीज़ क्या कर जाएगी, लीव कर जाएगी। तो आपको दिख रहा होगा ये जो पर्टिकुलर कार्बन है इससे क्या जुड़ जाएगा, ये वाला कंपाउंड जुड़ जाएगा, बगल वाले से क्या जुड़ा रहेगा, बी आर जुड़ा रहेगा। अब आप देख लो जल्दी से ऐसा किस ऑप्शन में दे रखा है, मेरे को दिख रहा होगा आपको ऑप्शन डी में ऐसा चीज़ दे रखा है जो कि क्या हो जाएगा आपके लिए करेक्ट हो जाएगा। तो कुछ भी सोचने की ऐसी ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे तो तुरंत इसमें कर सकते हो, ठीक है। एक और तरीका है इस क्वेश्चन को करने का कि साइक्लिक हेलोनियम आयन बनाइए, फिर अप्रोच करा के करवा लीजिए। कई सारे वे हैं, आप कहीं से भी चलेंगे, इसी डी वाले आंसर पे आपको पहुंचना है, अब उस पे पहुंचना ज़रूरी था, ठीक है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं क्या दिया हुआ है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है the product of the following reaction is. इस तरह के क्वेश्चन आजकल बहुत पूछे जाते हैं, देखना ध्यान से। देखो हमने क्या किया है, यहाँ पे A L C L three को यूज़ कर रखा है, A L C L three है। आपको पता है ना, कोई भी अगर कंपाउंड आपने लिया है सी एच टू एक्स, इसको अगर आप किसके साथ में ट्रीट करते हो, A L C L three के साथ में अगर आप ट्रीट कर देते हो, ये A L C L three लिखा हुआ है, थोड़ा राइटिंग देख लेना, तो यहाँ पे क्या बन जाता है आपका सी एच टू प्लस, ये कंपाउंड आपका बन जाता है, कार्बोकैटायन बनाने के काम में आता है। ये तो चीज़ें हमको पता है यहाँ पे, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे जैसे आपने यहाँ पे A L C L three use किया, यहाँ पे सी एल है तो ऑब्वियस ही बात है इसको वो रिमूव कर देगा, इस सी एल को, इस सी एल को क्या कर देगा वो रिमूव करवा देगा, और रिमूव करके क्या बना देगा, कार्बोकेटाइन बन जाएगा। तो ध्यान से देखना, मैं आपको कुछ समझाना चाहता हूँ। पहले आपका ये जो कार्बोकेटाइन है ये इस सी एच टू के ऊपर क्या हो जाएगा, इस तरह से कार्बोकेटाइन बन जाएगा। लेकिन ये कार्बोकेटाइन आपको दिख रहा है कैसा है, ये तो एक वन डिग्री कार्बोकेटाइन है। बगल वाले कार्बन से क्या कहेगा, एक हाइड्रोजन का मेरे को शिफ्ट करवा दीजिए, एक हाइड्रोजन का शिफ्ट करवा देंगे तो हम क्या हो जाएंगे, थ्री डिग्री में कन्वर्ट हो जाएंगे। देखो ये जैसे ही शिफ्ट करवाएगा, ये दिख रहा है आपको, एक थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन बन गया, और इसके लिए तो बहुत अच्छा हो गया। तो आपको दिखा कि यहाँ तक तो आप पहुँच गए, ठीक है, एक थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन बन गया। लेकिन आपको दिख रहा है जितने भी ऑप्शन है, जो भी ऑप्शन दे रखा है सब में क्या है, कुछ ना कुछ साइक्लिक स्ट्रक्चर्स बना हुआ है। तो वो देखते हैं साइक्लिक स्ट्रक्चर कैसे बनेगा। यहाँ तक तो समझ गए कि पहले सी एल हटा, ये वन डिग्री कार्बोकेटाइन बना, हाइड्राइड शिफ्ट करवा के उसको किसके अंदर कन्वर्ट करवा दिया हमने, थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन के अंदर। चलो अब देखते हैं चीज़ें कैसे वर्क करती हैं। तो देखो हमारे सामने कुछ ऐसी कंडीशन बन चुकी है, यहाँ पे मैं ड्रॉ करता हूँ, ये मेरे पास रिंग है, बेंजीन रिंग है, ये इस तरह से यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, इस तरह से ओ सी एच थ्री लगा हुआ है, और इस गिवन स्पीसीज को हमने किस तरह से कन्वर्ट कर दिया आपको दिख रहा है, यहाँ पे एक हमने थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन के अंदर कन्वर्ट कर दिया। अब देखो साइक्लाइजेशन करना है तो यहाँ पे क्या होगा, ये वाला जो बॉन्ड है ना, ये जो डबल बॉन्ड है, ये क्या करेगा, इस कार्बन पे इस तरह से अटैक करेगा। अब ज़रा ध्यान से देखना, ये अगर इस कार्बन पे अटैक करेगा तो हमारे सामने किस तरह की सिचुएशन आएगी। ये इस तरह से हो गया, ये इस कार्बन से तो इस तरह से क्या था, जुड़ा था ही, और ये चीज़ जाके यहाँ पे इस तरह से जुड़ जाएगी, और अगर ऐसा जुड़ जाएगा तो इस वाले कार्बन पे क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज आ जाएगा। अब आपको दिख रहा है इधर कितने कार्बन की रिंग बन गई, वन टू थ्री फोर और ये हो गया फाइव। एक आपको दिखना चाहिए यहाँ पे फाइव कार्बन की क्या बन जा रही है, यहाँ पे एक रिंग बन के तैयार हो जा रही है, ठीक है, फाइव कार्बन की रिंग बन के तैयार हो गई हमारे सामने। अब खुद ही से देख लो यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब ये वाली जो रिंग थी, इधर वाली रिंग थी, इसने क्या कर दिया था, एरोमेटिसिटी को क्या कर दिया था, लॉस कर दिया था। तो ऑब्वियस ही बात है इधर से ये जो हाइड्रोजन है इसको लॉस करेगा और यहाँ पे क्या कर जाएगा, एरोमेटिसिटी गेन कर जाएगा। और ऐसा करके आपको दिखने लगा होगा यहाँ पे ये जो ऑप्शन डी बना है, इस तरह का जो हमारे सामने स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा। तो पहले हमने देखा कि कैसे वन डिग्री से थ्री डिग्री में कन्वर्ट हुआ, फिर हमने देखा कि किस तरह से अटैक किया गया और एक फाइव मेंबर क्या बन गया, यहाँ पे रिंग बन गया। बाद में एच का लॉस करके क्या कर दिया, रिंग ने एरोमेटिसिटी को गेन कर दिया, जो कि ऑप्शन डी में बना हुआ था, जो कि क्या हो जाएगा हमारे लिए करेक्ट हो जाएगा। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था, इस तरह का आजकल रिंग वाले क्वेश्चन खूब पूछे जाते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The major product of the following reaction is. तो देखो सबसे पहले किसके साथ में रिएक्शन करानी है, H B R. H B R के साथ में रिएक्शन करा दें तो देखो यहाँ पे एक चीज़ और समझ लेना आप पहले, ठीक है। देखो ये जो गिवन कंपाउंड है यहाँ पे डबल बॉन्ड है। अब एच बी आर में यहाँ पे क्या लगा हुआ है, सी एल लगा हुआ है, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, डबल बॉन्ड। अब खुद ही बताओ मैं कार्बोकैटायन किधर बनाऊँ, अगर मैं इस पर्टिकुलर कार्बन पे कार्बोकैटायन बनाता हूँ तो उसके पास में सी एल है, जो कि क्या है, एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो यहाँ पे अगर कार्बोकैटायन बनाऊंगा तो वो कम स्टेबल होगा। लेकिन अगर मैं इस पर्टिकुलर कार्बो ये इस पोजीशन पे कार्बोकैटायन बनाता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा, दोनों के दोनों जो ग्रुप हैं, जैसे C double bond O B और सी एल बी, दोनों भी दोनों क्या हैं, कंपेरेटिवली ज़्यादा डिस्टेंस पे। तो यहाँ पे अगर जो कार्बोकैटायन बनेगा वो क्या होगा, क्वाइट स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा इस इन रेस्पेक्ट टू यहाँ वाले कार्बोकैटायन पे। तो यहाँ पे कार्बोकैटायन जिस स्टेबल बनेगा वहीं पे तो आके बी आर अटैक करेगा। तो इतनी बातें समझ लिए। तो चलो एक बार यहाँ पे स्ट्रक्चर बना लेते हैं। तो हम ये समझ गए कि इस जो पहले वाले हेलोजिनेशन का जो प्रोडक्ट होगा वो क्या हो जाएगा, इस पोजीशन पे क्या आ जाएगा बी आर, इस पोजीशन पे क्या आ जाएगा सी एल, यहाँ पे क्या लगा हुआ है डबल बॉन्ड ओ। अब देखो किसके साथ में रिएक्शन करानी है, एल्कोहलिक क्यूएच। एल्कोहलिक क्यूएच क्या करता है, एलिमिनेशन। तो पहले स्टेप में क्या करेगा, देखो यहाँ से एच और यहाँ से B R, H B R निकल जाएंगे, यहाँ पे डबल बॉन्ड। एल्कोहलिक क्यूएच लिया, एक्सेस में ही है, तो फिर यहाँ से एच और यहाँ से सी एल ये भी निकल जाएंगे, तो यहाँ पे एक डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो ओवरऑल यानी एल्कोहलिक क्यूएच से करने के बाद रिएक्शन हमको क्या देखने को मिलेगा, हमको कुछ इस तरह का प्रोडक्ट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड और यहाँ पे सी डबल बॉन्ड हो। अब ये मॉलिक्यूल जिसने भी अच्छे से पढ़ाई की ना उसको पता होगा तुरंत कि यहाँ से एच से क्या करेगा, ये टॉटोमराइज कर जाएगा और ये गिवन कंपाउंड किसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, इस तरह से फिनॉल के अंदर क्या होगा, कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन ए में दिया है। तुरंत क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, और अगर मान लो कभी आपसे कोई क्वेश्चन एग्जाम में ना भी हो रहा हो तो प्रोडक्ट को एक बार एनालाइज किया करो, हर प्रोडक्ट को रिलेटिवली जो सबसे स्टेबल प्रोडक्ट दिखे ना उसी पे टिक मारा करो। मान लो एकदम तुक्का ही लगाना है इस क्वेश्चन में, दिख रहा है ना ए वाला प्रोडक्ट एक एरोमेटिक है, सबसे स्टेबल है, तो कंपाउंड कुछ ना कुछ करके स्टेबिलिटी बनाता ही है, तो आप इस पर इस तरह से एक रैंडम गेस भी कर सकते हो। बाकी इतना कोई टफ क्वेश्चन नहीं है कि आपको गेस वर्क की ज़रूरत पड़े। ठीक है, next question, which of the, ये ठीक है, which of the following compound will produce a precipitate with A G N O three. तो ये क्वेश्चन मैंने एरोमेटिसिटी में बताया। सिल्वर आयन का काम ही क्या होता है, ए जी प्लस का काम होता है कहीं से भी हेलोजन को निकाल के ले आना, कहीं से भी क्या करना, हेलोजन को निकाल के ले आना। अब आप ही सोच के बताओ किसमें से हेलोजन निकल जाए तो कंपाउंड का फ़ायदा हो जाएगा, ऑप्शन डी, क्योंकि अगर यहाँ से हेलोजन निकल गया ना तो देखो ये जो गिवन कंपाउंड बनेगा, देखो ये जो गिवन कंपाउंड बनेगा जब हेलोजन निकल जाएगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज। ये गिवन कंपाउंड क्या हो जाएगा, ये एक एरोमेटिक कंपाउंड है, इसको हम क्या बोलते हैं, साइक्लोट्रोपाइलियम कैटायन बोलते हैं। सबको पता है ये कंपाउंड क्या होता है, एरोमेटिक कंपाउंड होता है। तो ये जो डी ऑप्शन है, जब इसमें से हेलोजन निकलेगा तो क्या हो जाएगा, एरोमेटिक हो जाएगा, जिसकी वजह से सबसे स्टेबल होगा, सबसे पहले यही निकालेगा। ऑप्शन ए तो कभी नहीं निकालना चाहेगा, ऑप्शन सी को भी निकालने से कोई फायदा नहीं है, यहाँ पे भी कुछ रैंडम सा स्ट्रक्चर बना हुआ है, तो केवल और केवल कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The major, the main product of the following reaction is. देखो ये भी क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन जैसा ही, जिसने थोड़ा सा भी पढ़ाई किया है ना उसको देखने लगेगा। देखो ये जो डबल बॉन्ड है, यहाँ पे ये डबल बॉन्ड है, पहले किसके साथ में रिएक्शन करा रहे हो भाई साहब आप? क्लोरीन के साथ में। चलो क्लोरीन का एडिशन करवा देते हैं, एक सी एल यहाँ पे करवा देते हैं, एक सी एल यहाँ पे। फिर किसके साथ में रिएक्शन करा रहे हो? A L C L three. आप बताओ A L C L three क्या करता है? अभी बताया था हेलोजन को निकाल फेंकता है और कार्बोकैटायन बनाता है। किधर से हेलोजन निकालते हो मेरा ज़्यादा फायदा होगा? देखो इस कार्बन से निकालोगे तो एक वन डिग्री कार्बोकैटायन बनाओगे, यहाँ से हेलोजन निकालोगे तो एक टू डिग्री कार्बोकैटायन बनाओगे। तो आप कहाँ से हेलोजन निकालना चाहोगे? ऑब्वियस बात है ये वाला सी एल आप निकाल के फेंक दोगे। अगर ये सी एल निकाल के फेंक दोगे तो क्या बन जाएगा? टू डिग्री कार्बोकैटायन बन जाएगा। इतनी बातें समझ में आई? अब देखो आगे चलते हैं। तो यानी हमारे सामने कुछ इस तरह की चीज़ें देखने को मिल रही हैं, ठीक है। ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड। अच्छा ध्यान रखो उस क्वेश्चन में भी ओ सी एस थ्री लगा के रखा था दोनों ने, तो कितने सिमिलर क्वेश्चन ये फ्रेम कर रहे हैं। तो यानी हमको ये समझ में आ गया यहाँ पे तो सी एल लगा और यहाँ पे कार्बोकैटायन बन गया। अब जैसे पिछले केस में हुआ कि ये बॉन्ड क्या करेगा, यहाँ पे अटैक करेगा और क्या बन जाएगा, स्ट्रक्चर साइक्लिक। तो खुद ही बताओ जब ये अटैक करेगा, चलो एक बार ड्रॉ कर देते हैं, इधर ये है, ये है, यहाँ पे क्या लगा हुआ है ओ सी एस थ्री, ठीक है। ये स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से सी एल है और ये जाके यहाँ से कनेक्ट हो जा रहा है। अब बताओ कितने कार्बन के स्ट्रक्चर बन जा रहे हैं, वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, यहाँ पे फाइव, फाइव मेंबर स्ट्रक्चर जिसके बाहर क्या लगा हुआ है सी एल। लास्ट स्टेप में क्या होगा, यहाँ का हाइड्रोजन इस तरह से लॉस करेगा और ये क्या कर जाएगा, एरोमेटिसिटी गेन कर जाएगा। तो एकदम दिख रहा है ना पिछले प्रॉब्लम्स के जैसा ही क्या, ये भी एकदम सिमिलर है, कोई भी चेंज इसमें इन्होंने किया नहीं है। अगर आप ये सारा काम करोगे तो आपको दिख जाएगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए बन जाएगा हमारे पास। ये वाला जो ऑप्शन ए है ना, ये जो ऑप्शन ए है ये बन के हमारा तैयार हो जाएगा। बस इसको कर देना, यहाँ से एच निकाल दोगे तो आपको दिखेगा कि ऑप्शन ए हमारा क्या होगा, बन के तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो पैटर्न समझ में आना चाहिए कि किस तरह से सिमिलर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The major product of the reaction is, कौन सा मेजर प्रोडक्ट है? पहले क्या यूज़ किया, एल्कोहलिक के एच यूज़ किया, फिर क्या यूज़ किया, एन एन एस टू। अब ये तो एकदम समझ लो ना बोनस क्वेश्चन ही है, ऐसे क्वेश्चन तो एग्जाम में कभी गलत ही नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो आपको पता है के एच यूज़ करोगे और एन एन एस टू ये किस लिए यूज़ करते हैं, ट्रिपल बॉन्ड के फॉर्मेशन में यूज़ करते हैं। ट्रिपल बॉन्ड बन जाएगा तो दोनों बी आर बी आर क्या हो जाएंगे, हट जाएंगे, और ये जो स्ट्रक्चर दिखा हुआ है C S three C H two, यहाँ पे सी एच, यहाँ पे triple bond C H, sorry ये C triple bond C H, ये बस अल्काइन बन जाएगा। दो बार एलिमिनेशन हो जाएगा, एक बार के एच से एक बार एन एन एस टू से। कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, ऑप्शन बी हमारे पास तुरंत आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन एट। अब हमको यहाँ पे बताना है, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखो। सबसे पहले एच सी एल के साथ में रिएक्शन करानी है। सबसे पहले इसमें से क्या निकलेगा, एच प्लस निकलेगा, एच प्लस। अब देखो ये हमारे पास ऊपर स्ट्रक्चर दे रखा है सी एस थ्री, यहाँ पे दे रखा है double bond C H two, ये इधर कनेक्टेड है। अगर इसमें एच प्लस की रिएक्शन कराओगे तो खुद ही बताओ किस तरफ कार्बोकैटायन बने तो मेरा फायदा हो जाए। इधर कार्बोकैटायन बनाओगे तो वो वन डिग्री बनेगा, इस तरफ डबल बॉन्ड के कार्बोकैटायन बनाओगे तो वो कैसा हो जाएगा, 2 डिग्री कार्बोकैटायन हो जाएगा, जो कि ज़्यादा स्टेबल है। यानी मेरे को इसी तरफ क्या करना चाहिए, कार्बोकैटायन बनाना चाहिए। यानी मेरे सामने जो कार्बोकैटायन बनेगा वो कुछ इस तरह से बनेगा। ये मैं डबल बॉन्ड वाले पोर्शन की डिस्कशन कर रहा था जो मैंने यहाँ पे बनाया। तो हमको ये पता चल गया कि डबल बॉन्ड में इस तरफ क्या होगा, मेरा आके कार्बोकैटायन बनेगा। अब देखो इसके आगे की कहानी। अब देखो ये मेरे पास मॉलिक्यूल है, ठीक है, ये हो गया साइक्लोहेक्सेन, ये हो गया इस तरह से साइक्लोपेंटेन बना के दे रखा है, और ये इधर से कनेक्टेड है, ये इधर से, ये इधर से, यहाँ पे क्या है, प्लस चार्ज है। अब एक बात बताओ, आपको पता है जब भी किसी रिंग, ये जैसे रिंग है ना, रिंग के जस्ट बाहर क्या है, ये रिंग है, इसके जस्ट बाहर क्या है, प्लस चार्ज है। जब रिंग के बाहर जस्ट प्लस चार्ज होता है तो वहाँ पे क्या होता है, रिंग एक्सपेंशन होता है। तो ये बॉन्ड क्या कर जाएगा, यहाँ से टूट के इस पर अटैक कर देगा। ये मैंने कई बार बताया है, कई सारे क्वेश्चंस के थ्रू भी समझाया है। चलो तो ये क्या हो गया, ये इस तरह से कनेक्टेड है यहाँ पे, तो ये बॉन्ड यहाँ से क्या कर जा रहा है, ब्रेक, और यहाँ पे जाके क्या कर जा रहा है, इस तरह से अटैच। तो ये हो जाएगा ब्रेकिंग बॉन्ड, ये हो जाएगा फॉर्मिंग बॉन्ड, जिसकी वजह से क्या आ जाएगा, यहाँ पे इस कार्बन पे आ जाएगा प्लस चार्ज। अब देखो नया स्ट्रक्चर जो बनेगा, 1 2 3 4 5 6, एक 6 मेंबर रिंग बनेगी, जिससे क्या होगा, दो कार्बन निकले हुए हैं, देख रहे हो 6 मेंबर रिंग जिससे दो कार्बन निकले हुए हैं और बगल वाले कार्बन पे क्या है, प्लस चार्ज है। इसी को थोड़ा सा हम ठीक से बना लेते हैं एक बार, देखो यहाँ पे ठीक से बना लेते हैं इसी चीज़ को। ये हो गया एक 6 मेंबर रिंग, बगल में भी क्या है, एक 6 मेंबर रिंग कनेक्टेड है, ठीक है। यहाँ पे क्या कनेक्टेड है, यहाँ पे इस तरह से प्लस चार्ज है और दो सी एस थ्री ग्रुप निकले हुए हैं। पिछले स्ट्रक्चर को ठीक से बना लिया, लेकिन अभी भी देखो ये कार्बन कैसा है, 2 डिग्री। बगल वाले कार्बन से बोलेगा भाई साहब आप तो दो दो मिथाइल ग्रुप रखे हो, एक का मेरे पास ट्रांसफर कर दो तो हम दोनों 3 डिग्री में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो एक बार और ट्रांसफर करके ये क्या करेगा, अपने आप को और स्टेबल कंपाउंड के अंदर कन्वर्ट कर देगा। तो यहाँ पे सी एस थ्री, यहाँ पे सी एस थ्री और इसके ऊपर क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज। तो आपको दिख रहा होगा अब ये 6 मेंबर रिंग भी हो गया और ये 3 डिग्री कंपाउंड भी हो गया। तो इसके ऊपर क्या करेगा, इसके ऊपर फिर क्या करेगा, सी एल माइनस इस तरह से अटैक करेगा और यहाँ पे चीज़ें हमारी वर्कअप होके बन जाएंगी, ठीक है। तो ये हमारा इस तरह से करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए। अब देखो इसमें मेरे को नहीं लगता किसी ऑप्शन में इस तरह का हमारा बना के दे रखा है, क्योंकि बहुत सारी आप कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के आंसर देखोगे ना तो उन्होंने क्या किया है, इसमें ऑप्शन बी को करेक्ट इस तरह से बना के दे दिया है, ये बी वाले ऑप्शन को बना के दे दिया है। लेकिन अगर आप किसी स्टैंडर्ड कोचिंग का जो वीडियो सोल्यूशंस होते हैं यूट्यूब पे, जैसे रेजोनेंस हो गया या एल एन हो गया, उनके सोल्यूशंस अगर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यही वाला आंसर सही है आपका जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है। तो ध्यान रखना कि सबसे पहले क्या होगा आपका कि कार्बोकैटायन बना, फिर यहाँ पे क्या हो गया, इस तरह से एक रीअरेंजमेंट हो गया, क्यों, क्योंकि स्टेबल कार्बोकैटायन के अंदर कन्वर्ट करना था, फिर सी एल माइनस का अटैक करके ये सारी चीज़ें यहाँ पे वर्कअप करेंगी, ठीक है। तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलो एक लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं यहाँ पे। The major product in the following reaction is, तो किस तरह का मेजर प्रोडक्ट होगा? तो आप बताओ ये जो डबल बॉन्ड है इसमें किधर कार्बोकैटायन बनाने में फ़ायदा हो जाएगा? अगर आपने इस तरफ कार्बोकैटायन बनाना तो इस ओ सी एस थ्री का क्या होगा, जो प्लस एम इफेक्ट है वो क्या करेगा, उसको स्टेबलाइज कर देगा। यहाँ पे अगर कार्बोकैटायन बनेगा, देख लो इस तरह से, अगर आपने क्या किया यहाँ पे इस तरह से इधर वाले सी एच पे कार्बोकैटायन बनाया और इधर क्या है ओ सी एस थ्री, तो थ्रू रेजोनेंस यहाँ पे ये रेजोनेंस करता हुआ इसको क्या करेगा, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करवा देगा। इसीलिए कार्बोकैटायन इस पोजीशन पे बनेगा ना कि बगल वाले पे। इतनी चीज़ें समझ में आ गई? तो चलो ये तो आसान है। तो अगर जिधर कार्बोकैटायन बनेगा उधर ही तो बी आर लगाना होता है हमको, ठीक है। तो चलो पहले स्टेप में क्या होगा, ये मेरे पास रिंग है, यहाँ पे ये सी एच है, यहाँ पे क्या लगा देंगे हम, बी आर लगा देंगे, यहाँ पे हो जाएगा सी एच टू जिससे कनेक्टेड है सी एच थ्री और यहाँ पे क्या है ओ सी एच थ्री। लेकिन ये एच बी आर एक्सेस में है, जब एच बी आर एक्सेस में है तो यहाँ पे एक बार और रिएक्शन होगी। एक बार और रिएक्शन कैसे होगी कि अब जब एच प्लस निकलेगा इसके अंदर से तो ये ऑक्सीजन क्या करेगा, इसको इस तरह से इलेक्ट्रॉन देगा। तो ये ऑक्सीजन जो है ना ये ओ एच प्लस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, ओ एच प्लस और यहाँ पे सी एच थ्री और इधर से ये आपकी पूरी रिंग वाला सिस्टम कनेक्टेड है। तो अब क्या होगा यहाँ पे, ये जो बी आर माइनस है ना, ये जो बी आर माइनस है ये क्या करेगा, इस कार्बन पे इस तरह से अटैक करेगा और ये वाला बॉन्ड क्या कर जाएगा, यहाँ से ब्रेक कर जाएगा। तो ओवरऑल इस तरफ आपको ओ एच देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसीलिए क्या है, काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन है। फिर से समझ लो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। देखो सबसे पहले क्या हो रहा है इस गिवन क्वेश्चन में हमारे सामने कि पहले तो इसके ऊपर सोचना है, इसके ऊपर सोचने में कोई दिक्कत नहीं है, बच्चा बच्चा आंसर कर देगा। यहाँ पे बी आर कर देना है, यहाँ पे सी एच टू कर देना है, यहाँ पे सी एच थ्री। लेकिन यहाँ पे हमें दिखता नहीं है एच बी आर एक्सेस में है। जब एक्सेस में है ना तो ये ओ सी एच थ्री है, ये इसके ऊपर भी जब एच बी आर की रिएक्शन होगी तो ये ओ एच के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। ये मेन है, यानी आप देखो ए बी ऑप्शन दे रखा है और बी भी ऑप्शन दे रखा है, लेकिन मैक्सिमम लोग ए पे टिक करेंगे जो कि गलत हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन की जो ब्यूटी है इस वाले पार्ट में लाई करती है, ठीक है। तो ये थे कुछ क्वेश्चन हमारे आपके JEE(MAIN) के 2019 के ईयर के। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम और भी डिफरेंट चैप्टर्स के प्रीवियस ईयर के प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे। तो that's all for today, thank you for watching.